Rosario+Vampire ये एक ऐसा एनिमे है जिसके अंदर हमारा मेन कैरेक्टर गलती से एक ऐसे स्कूल में जा पहुंचता है जहां पर सिर्फ मॉन्स्टर्स को पढ़ाया जाता है और इंसानों को मार दिया जाता है। तो किस तरह से हमारा मेन कैरेक्टर सर्वाइव करेगा, तो चलो एक साथ देखते हैं लगभग इस आधे घंटे की वीडियो को। वीडियो की शुरुआत में हम हमारे मेन कैरेक्टर सुकुनो को देखते हैं जो कि स्कूल में होता है और अपने स्कूल से खुश नहीं होता है क्योंकि उस स्कूल में बस लड़कों को पढ़ाया जाता है। स्कूल खत्म होने के बाद सुकुने अपने घर पहुंचता है जहां पर सुकुने की मॉम सुकुने से कहते हैं तुम एक नए स्कूल में जाने वाले हो, तुम्हारे डैड को एक बुक मिली है जिससे कि तुम एक अच्छे स्टूडेंट बन सकते हो। और सीन पास्ट में जाता है जहाँ पर डैड दी से ठर्रा पीकर अपने घर की तरफ आ रहा था और सामने एक प्रेस्ट होता है, उसके हाथों से एक बुक गिर जाती है और सीन प्रेजेंट में आता है। अगले दिन सुकुने बस में बैठकर अपनी नई स्कूल के लिए निकल जाता है और बस ड्राइवर काफ़ी ज़्यादा अजीब था। वो सुकुने को एक ऐसी जगह पर छोड़ देता है जहाँ पर कोई भी नहीं था और सुकुने उस जगह पर काफ़ी डरने लगता है और पीछे से एक लड़की आती है जो कि साइकिल से सुकुने को ठोक देती है और वो दोनों ही गिर जाते हैं। सुकुने को नोज ब्लीडिंग होने लगती है। वो लड़की सुकुने के पास आती है और उसका खून पीने लगती है। असल में ये लड़की एक वैम्पायर है जिसका नाम अकासिया मोका है। अकासिया सुकुने को अपना नाम बताती है और कहती है मैं भी एक नई स्टूडेंट हूँ, चलो दोस्त बन जाते हैं। उसके बाद सुकुने स्कूल पहुंच जाता है जहाँ पर काफी सारे स्टूडेंट थे और टीचर उन्हें पढ़ाने लगते हैं। और फिर सुकुने को पता चलता है ये एक मॉन्स्टर अकेडमी है जहाँ पर सिर्फ मॉन्स्टर को पढ़ाया जाता है और इंसानों को देखते ही मार दिया जाता है। सुकुने की चार से चौसठ हो जाती है, वो काफी ज्यादा डरने लगता है और तभी टीचर एक नई ट्रांसफर स्टूडेंट से इंट्रोड्यूस कराती है और लड़की कोई और नई अकासिया थी जो कि सुकुने को देखकर काफी ज्यादा खुश हो जाती है। और स्कूल की ब्रेक में सुकुने और अकासिया एक साथ होते हैं। अकासिया एक वैम्पायर थी, इसी वजह से उसकी स्ट्रेंथ नॉर्मल से काफी ज्यादा थी। वो दोनों एक टेबल पर बैठकर बातें करने लगते हैं और तभी वहां पर गाइजो नाम का एक स्टूडेंट आता है जो कि सुकुने को पकड़ लेता है। वो काफी गुस्से में था कि सुकुने अकासिया के साथ घूम रहा है। गाइजो सुकुने के साथ ज्यादा कुछ नहीं करता और वहां से चले जाता है। उसके बाद अकासिया सुकुने से कहती है तुम किस तरह के मॉन्स्टर हो, तुम थोड़े बहुत कमजोर हो, मैं एक वैम्पायर हूँ और मेरे गले में जो रोजारियो है उसे निकालने के बाद मेरी वैम्पायर की पावर बाहर आती है और साथ ही वो सुकुने के करीब होने लगती है। सुकुने तो काफी ज्यादा डरा हुआ था, वो जल्दी से अपना बोरिया बिस्तर बांधता है और वहां से निकलने के लिए तैयार हो जाता है। पर अकासिया उसे रोकती है और कहती है तुम मेरे पहले दोस्त हो, प्लीज मत जाओ। पहले मैं एक इंसानों के स्कूल में पढ़ा करती थी, वहां पर मेरे साथ अच्छा ट्रीट नहीं किया जाता था, लेकिन यहाँ मुझे तुम्हारे जैसा दोस्त मिला है। सुकुने बता देता है मैं एक इंसान हूँ और बताने के साथ ही जंगलों की तरफ चले जाता है। अकासिया भी उसका पीछा करती है और उसके सामने साइजो आ जाता है जो कि उसके ऊपर अटैक करता है अपने रियल फॉर्म में आकर। और अकासिया की आवाज सुकुने सुन पाता है, वो खुद को रोक नहीं पाता और अकाशिया को बचाने के लिए चले जाता है, पर वो अकाशिया को क्या ही बचा लेगा, वो खुद साइजो के हाथों मार खाने लगता है। लेकिन सुकुने दिमाग लगाता है और अकाशिया की रोजारियो को निकाल देता है, जिससे कि अकाशिया की रियल वैम्पायर पावर रिलीज होने लगती है। अकाशिया अपनी वैम्पायर पावर के साथ कई गुना ज्यादा स्ट्रॉन्ग थी और साइजो को सिर्फ एक अटैक से हरा देती है। उसके बाद रोजारियो को दोबारा से पहन लेते हैं और नॉर्मल हो जाते हैं। अकाशिया सुकुने को बताती है बस महीने में सिर्फ एक बार आते हैं, तुम्हें वेट करना पड़ेगा। और अकाशिया खुद को रोक नहीं पाती और वो सुकुने का खून चूसने लगती है। फिर हम अगले दिन का सीन दिखाया जाता है। सुकुने सोकर उठता है और उठने के बाद रेडी शेडी होता है और स्कूल की तरफ निकल जाता है और अपने मन में कहता है मुझे बस एक महीने तक इंतजार करना है, उसके बाद मैं इस जगह से एस्केप कर जाऊंगा। और रास्ते में उसे अकयासी मिलती है जो कि उससे चिपक जाती है। कुछ स्टूडेंट ये सब कुछ देख रहे थे और वो लोग बातें करने लगते हैं, शायद सुकुने काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है और उसने तो साइजो को भी हराया है। अकायासी सुकुनो से कहती है आज सुबह मैंने नाश्ता नहीं किया और साथ ही उसका ब्लड पीने लगती है। सुकुने तो वहाँ से डर के मारे भाग जाता है और उसे सामने एक लड़की दिखती है जो कि तकलीफ में होती है और सुकुने उसकी मदद करता है। वो लड़की सुकुने को अपने साथ चलने के लिए कहती है और अपना नाम कुरोमी बताती है और साथ ही वो उसके साथ चिपकने लगती है। कुरोमी अपनी पावर का इस्तेमाल करती है जिससे कि वो कुछ देर के लिए सुकुने को अपने कंट्रोल में कर लेते हैं और अकयासी सुकुने को ढूंढते ढूंढते वहां पर पहुंच जाती है और दोनों को एक साथ देख लेती है। सुकुने अकयासी से कहता है तुम मुझे बस खाना समझती हो इसलिए मुझे तुम पसंद नहीं। फिर सभी स्टूडेंट की क्लासेस लग जाती है और टीचर सभी को पढ़ाने लगती है। सुकुने अपने मन में कहता है शायद मुझे अकयासी से माफ़ी मांग लेनी चाहिए। और स्कूल के ब्रेक में कुरोमी अकयासी के पास जाती है और उसे कहती है तुम मेरे ग्रेट प्लान के आगे आ रही हो, मेरा प्लान है स्कूल के सभी लौंडों को अपना नौकर बनाना और तुम मेरी सबसे बड़ी अपोनेंट हो। और वहाँ पर सुकुने आ पहुँचता है अकयासी से माफ़ी मांगने के लिए, लेकिन कुरोमी अपनी पावर का दोबारा से इस्तेमाल करती है और सुकुने उससे माफ़ी नहीं मांगता। तुम बस मुझे खाने का नाश्ता समझती हो। और ये सारी बातें सुनने के बाद अकयासी काफ़ी दुखी हो जाती है और वहाँ से निकल जाती है। ये सब कुछ करने के बाद कुरोमी काफ़ी ज़्यादा खुश होती है और सुकुने को अपने कमरे ले जाती है। सिन अकयासी की तरफ जाता है। अकयासी का रोजारियो अकयासी से कहता है उस लड़के ने चार्म पावर का इस्तेमाल किया है और वो अभी खतरे में है। सिन कुरोमी की तरफ जाता है। कुरोमी कुछ ज़्यादा ही आगे बढ़ रही थी लेकिन सुकुने अपने कंट्रोल में आ जाता है। कुरोमी अपने पंखों को निकालती है और सुकुने काफ़ी ज़्यादा डर जाता है, पर सही टाइम पर वहाँ पर अकायासी आ जाती है और कुरोमी को पंच मारती है, लेकिन दोबारा से कुरोमी आकर सुकुने को घसीटते हुए ले जाने लगती है। अकायासी भी उसे पकड़ लेती है और वो दोनों जंगल में गिरते हैं। सुकुने अकायासी का रोजारियो निकालने की ट्राई करता है पर वो नहीं निकलता। कुरोमी दोनों के ऊपर अटैक करते हैं पर काफ़ी ज़्यादा मशक्कत करने के बाद सुकुने अकायासी का रोजारियो निकाल देता है और वहाँ का सारा का सारा एनवायरनमेंट चेंज हो जाता है, क्योंकि अकायासी के पास उसकी वैम्पायर पावर आ चुकी थी और वैम्पायर पावर को देखकर कुरोमी भी डरने लगती है और अपने मन में कहती है ये तो रेयर एस रैंक की मॉन्स्टर है। पर फिर भी कुरोमी अकायासी के ऊपर काफ़ी सारे अटैक करने लगती है।
अकायासी सारे के सारे अटैक को डॉज करती है और कुरुमी को उठाकर दूर फेंक डालती है और कहती है, मुझे तुम्हारे पंखों को काट देना चाहिए। सामने सुकुने आ जाता है और अकायासी को ये करने से रोक देता है और लिटरली कुरुमी तो बच्चों की तरह रोने लगती है। फिर अकायासी अपना रोजारियो पहन लेती है और बिल्कुल नॉर्मल हो जाती है। अगले दिन से ही वो दोनों हमेशा की तरह साथ में स्कूल जाने लगते हैं और सीन काफ़ी ज़्यादा रोमांटिक हो जाता है। पर बीच में वहाँ पर कुरुमी आ जाती है। कुरुमी सुकुने से कहती है, मैं तुम्हारे लिए कुकीज़ बनाकर लाई हूँ और अपने सामान की मदद से सुकुने को बहलाने लगती है। अकायासी और कुरुमी सुकुने को खींचने लगती है। फिर हमें कुछ दिनों बाद का सीन दिखाया जाता है। स्कूल में सभी का रिजल्ट आ चुका था और सबसे बुरे मार्क्स सुकुने के थे और सबसे अच्छे मार्क्स अकायासी के थे। और अकायासी सुकुने से कहती है, अब हम दोनों एक साथ में पढ़ सकते हैं और तुम्हारी हेल्प हो जाएगी। और दोनों को एक युकारी नाम की लड़की छुपकर देख रही थी और तभी युकारी के क्लासमेट आ जाते हैं और युकारी को परेशान करने लगते हैं। पर युकारी अपने मैजिक से उन तीनों के ऊपर कुछ सामान गिराते हैं। एक बंदा काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है, लेकिन तभी अकायासी आकर युकारी को बचा लेते हैं और वो तीनों खाने पीने के लिए एक जगह पर जाते हैं और युकारी अपने बारे में सब कुछ बता देती है। युकारी अकायासी के ऊपर जंप मारते हुए कहते हैं, मैं तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ, चलो डेट पर चलते हैं। सुकुने को तो काफ़ी ज़्यादा नोज ब्लीडिंग होने लगती है और काफ़ी सारे स्टूडेंट शर्माए हुए थे और अजीब तरीके से देख रहे थे और ये सब कुछ युकारी की वजह से हो रहा था। युकारी सभी के सामने अकायासी का सामान दबा रही थी और सामने सुकुने आ जाता है और युकारी को ये करने से मना करता है, पर युकारी अपने मैजिक से उसे ही पीटने लगती है। युकारी के तीनों क्लासमेट छुपकर ये सब कुछ देख रहे थे और सुकुने ये सारी बातें कुरुमी को बताता है, लेकिन कुरुमी तो अलग ही मूड में थी। वो मनी मन कहती है, मेरे पास चांस है, मैं करीब आ सकती हूँ। कुरुमी अपने सामान को हिलाते हुए सुकुने के करीब होने लगती है और ये सब कुछ छुप कर युकारी देख रही थी। युकारी एक मैजिक डोल निकालती है और उसकी मदद से सुकुने को कंट्रोल करती है और खुद को ही पिटवाने लगती है और युकारी सारी हदों को पार कर देती है। बिल्कुल उसी टाइम पर कमरे के अंदर अकायासी एंट्री करती है और सुकुने खेल रहा था। युकारी सुकुने के हाथों से पैंटी को ही निकलवा देता है। अकायासी को काफी ज्यादा गुस्सा आता है, पर तीनों युकारी को देख लेते हैं। उसके बाद सुकुने युकारी के ऊपर काफी ज्यादा गुस्सा करने लगता है, पर युकारी के ऊपर असर नहीं पड़ता। वो सुकुने को ही पीटते हुए वहां से भाग जाते हैं। अकायासी सुकुने को रोकते हुए कहते हैं, युकारी काफी ज्यादा अकेली है, उसे डांटना मत। और अकायासी की बात बिल्कुल ठीक होती है। बचपन से युकारी के कोई भी दोस्त नहीं थे और कुछ दोस्त बने भी थे, पर वो बस युकारी का फायदा उठाते थे और से युकारी की तरफ जाता है। युकारी के क्लासमेट युकारी के सामने आ जाते हैं, उसे पकड़ लेते हैं और जंगलों की तरफ ले जाते हैं। वो तीनों अपने मॉन्स्टर फॉर्म में आ जाते हैं और आगे बढ़ते हुए कहते हैं, हम तुम्हें यहीं पर मार देंगे। और युकारी डरने लगती है और अपने मैजिक वॉन्ड को निकालते हैं, लेकिन एक बंदा उसके मैजिक वॉन्ड को ही तोड़ देता है। लेकिन तभी वहाँ पर अकायासी आ पहुंचते हैं और वो युकारी के पास जाकर कहते हैं, डरने की जरूरत नहीं, हम दोनों एक जैसे हैं। पहले मेरे भी कोई दोस्त नहीं थे, पर अब मेरे पास दोस्त है और तुम भी हमारी दोस्त हो। लेकिन तभी पीछे से एक बंदा अटैक करता है और सुकुने आकर युकारी को बचा लेता है, पर उसे ही चोट लग जाती है।
बाकी दो बंदे उन दोनों के ऊपर अटैक करने के लिए आगे बढ़ते हैं, पर सही टाइम पर कुरुमी आकर दोनों को ही बचा लेती है। सुकुने अकायासी का Rosario+ निकाल देता है, जिस वजह से अकायासी के पास वैम्पायर की फुल पावर आ जाती है और आसपास का एनवायरनमेंट एकदम लाल हो जाता है और वो तीनों ही एक ऐसे रंग की मॉन्स्टर को देखकर डर जाते हैं। अकायासी सिर्फ एक अटैक के साथ दो बंदों को पेड़ के ऊपर लटका देती है और तीसरे बंदे को एक जोरदार किक मारती है और पानी में फेंक डालते हैं। फिर हम अगले दिन का सीन देखते हैं। अब युकारी सुकुने से कहती है, अब मैं तुम्हें भी पसंद करती हूँ, पर कुरुमी काफी ज्यादा गुस्सा हो जाती है। अकायासी जंप मारते हुए कहती है, सुकुने मेरा है। फिर हम अगले दिन का सीन दिखाया जाता है। अकायासी और सुकुने स्कूल की तरफ आ रहे थे और तभी वहाँ पर कुरुमी आ जाती है और पीछे से युकारी भी आ जाती है। उसके बाद स्कूल में टीचर सभी स्टूडेंट को पढ़ाने लगती है। स्कूल की ब्रेक में अकायासी और सुकुने एक साथ होते हैं, लेकिन वहाँ पर कुरुमी आ जाती है और दोनों को अलग कर देती है और वो खुद सुकुने के करीब होने लगती है और सीन तीन स्टूडेंट की तरफ जाता है जो कि अकायासी, युकारी और कुरुमी को पसंद करते हैं। वो तीनों सुकुने को पकड़कर उसे पीटने लगते हैं क्योंकि सबसे बड़ी परेशानी तो सुकुने ही है। पर सही टाइम पर वहाँ पर युकारी आ जाती है और उन तीनों बंदे के ऊपर अटैक करती है और पीछे पीछे से अकायासी और कुरोमी भी आ जाती है। युकारी दोबारा से अटैक करती है पर बेचारे सुकुने के लग जाते हैं और वो तीनों बंदे वहां से चले जाते हैं। फिर हमें रात का सीन दिखाया जाता है। वो तीनों बंदे अपनी अपनी पसंद की फोटो के साथ चिपक रहे थे। अगले दिन स्कूल में युकारी कुछ सामान ले जा रही थी और उसका फोटो कोई क्लिक कर लेता है और वो तीनों में से एक था। युकारी उसे देख लेती है और वो बंदा कहता है, मैं फोटोग्राफी क्लब का मेंबर हूँ। और दूसरी तरफ एक बंदा कुरोमी के ऊपर काफी ज्यादा स्टाइल मार रहा था और कुरोमी भी उस मोटे बंदे को नोटिस कर लेती है। कुरोमी उस बंदे से पीछा छुड़ाने की काफी ज्यादा ट्राई करती है पर वो बंदा हर जगह पर आ जाता है। कुरोमी और युकारी ये सारी बातें अकायासी और सुकुने को बताती है। सुकुने तो अपने ही दुख में था कि उसके पास कोई भी पावर नहीं है और लड़कियां उसे प्रोटेक्ट कर रही है। अगले दिन सुकुने एक लेटर लिखता है और वहां से निकलने लगता है, लेकिन युकारी सुकुने को देख लेती है। युकारी इस बारे में अकायासी को बताती है और दोनों को लगने लगता है शायद सुकुने सब कुछ छोड़ के यहाँ से जाने वाला है। और सीन सुकुने की तरफ जाता है और सच में सुकुने बस का इंतजार कर रहा था, लेकिन वहाँ पर वही तीनों बंदे आ जाते हैं जो कि सुकुने से कहते हैं तुम हमारी सबसे बड़ी रुकावट हो और अपने मॉन्स्टर फॉर्म में आने लगते हैं। और उन तीनों के मॉन्स्टर फॉर्म काफ़ी ज़्यादा अजीब और वियर्ड घटिया थे, पर तब भी वो तीनों सुकुने से तो ज़्यादा ही पावरफुल थे। वो तीनों सुकुने को पीटने लगते हैं, लेकिन सही टाइम पर वहाँ पर वो तीनों लड़कियां भी आ जाती है। युकारी अपने मैजिक से सुकुने को बचाती है और कैसे सीधे जाकर उसे चाटाई जड़ देती है। और ये सब कुछ वो तीनों लौंडे भी देख रहे थे, जो कि देखकर काफी ज्यादा दुखी हो जाते हैं कि वो तीनों लड़कियां सुकुने की काफी ज्यादा परवाह करते हैं। सुकुने उन तीनों बंदों के ऊपर चिल्लाते हुए कहता है, तुम तीनों बस उन लड़कियों के आगे मुसीबतों को खड़ी कर रहे हो, लेकिन वो तीनों बंदे मर्ज हो जाते हैं, कंबाइन हो जाते हैं, जिस वजह से उनकी पावर काफी ज्यादा बढ़ जाती है। लेकिन सुकुने भी अकायासी का Rosario+ निकाल देता है और अकायासी के पास वैम्पायर पावर आ जाती है। अकायासी की वैम्पायर पावर को देखने के बाद वो तीनों अकायासी के बहुत बड़े फैन हो जाते हैं। अकायासी सिर्फ एक किक मारती है और सिर्फ एक किक से उन तीनों बंदों को हरा डालती है और वहां पर बस भी आ जाती है। फाइनली सुकुने बताता है, मैं तो बस लेटर देने के लिए आया था क्योंकि यहाँ पर नेटवर्क बिल्कुल भी नहीं पकड़ता और ये सारे लेटर मैंने अपनी फैमिली को लिखे हैं। और लड़कियों की सारी गलतफहमियां दूर हो जाती है। फिर हम अगले दिन का सीन देखते हैं। स्कूल में एक मैच चल रहा था और फुटबॉल मैच में सुकुने काफ़ी ज़्यादा बढ़िया था तो वो अपनी टीम को जिता देता है। फिर हम अगले सीन में देखते हैं अकायासी और सुकुने काफ़ी करीब आने लगते हैं, पर अकायासी को सुकुने का बस ब्लड पीना था। स्कूल की क्लास लग जाती है और टीचर सभी को पढ़ाने लगते हैं। फिर स्कूल का ब्रेक हो जाता है और स्कूल में काफ़ी सारे क्लब थे और क्लब मेंबर्स एक दूसरे को अपना क्लब ज्वाइन करने के लिए कह रहे थे। और एक स्विमिंग क्लब भी होता है जिसके लीडर इचिनोसे नाम की एक लड़की थी। इचिनोसे की वजह से काफ़ी सारे स्टूडेंट स्विमिंग क्लब को ज्वाइन कर लेते हैं और सुकुने को भी स्विमिंग क्लब अच्छा लगने लगता है और वो मन ही मन इमेजिन करने लगता है, मैं अपने स्विमिंग स्किल से अकायासी को काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस कर दूंगा। इचिनोसे सीधे सुकुने से पूछते हैं क्या तुम क्लब को ज्वाइन करना चाहते हो, और उसे पानी में ले जाकर स्विमिंग को सिखाने लगती है। और ये सब कुछ अकायासी देख रही थी और काफ़ी गुस्सा भी हो रही थी। अकायासी ये सब कुछ देख नहीं पाती और वो खड़ी होकर कहती मैं यहाँ से जा रही हूँ, और उसका सुकुने पीछा करने लगता है। पर तभी कुरुमी आती है और सुकुने को रोक देती है और वहाँ पर युकारी भी आ जाती है और कुरुमी कुछ अलग ही प्लान बनाने लगती है और युकारी का भी कुछ ऐसा ही सोचना था। और वहाँ पर तीन स्टूडेंट होते हैं जो कि ये सब कुछ देखने के बाद काफ़ी ज़्यादा जेलस होने लगते हैं। कुरोमी और युकारी तो आपस में ही लड़ने लगती है और सीन अकायासी की तरफ जाता है। अकायासी का रोजारियो अकायासी से कहता है तुम्हें पानी से दूर रहना है क्योंकि तुम एक वैम्पायर हो। और सीन कुरुमी की तरफ जाता है। कुरुमी एक मस्त सा गाना गा रही थी और वहाँ पर एक कंपटीशन चलने लगता है जो कि काफ़ी ज़्यादा अजीब या कहूँ अश्लील होता है। और कंपटीशन खत्म होने के बाद इचिनोसे सुकुने के पास जाकर कहते हैं मैं तुम्हें स्विमिंग सिखा सकती हूँ। और सीन अकायासी की तरफ जाता है। रोजारियो अकायासी को पूल में नहीं जाने के लिए कह रहा था, पर अकायासी कहती है मैं सुकुने के पास जाना चाहती हूँ। स्विमिंग क्लब के लीडर इचिनोसे एक मरमेड थी और उसकी सारी साथियाँ भी मरमेड थी जो कि स्टूडेंट का खून पीने लगती है और इचिनोसे भी सुकुने का बस खून पीना चाहती थी। इचिनोसे की सच्चाई जानने के बाद युकारी और कुरोमी भी सतर्क हो जाती है। इचिनोसे अपना घटिया सा मुंह खोलती है, लेकिन तब तक वहाँ पर अकायासी पहुंच जाते हैं जो कि पानी से डरने लगती है, पर सुकुनो के देखकर वो उसे बचाने के लिए पानी में कूदी जाती है। पानी वैम्पायर्स की कमजोरी होती है, इसी वजह से अकायासी पानी के अंदर डूबने लगती है। कुरुमी आकर इचिनोसे को पकड़ती है और सुकुने पानी के अंदर जाता है अकायासी को बचाने के लिए और उसका रोजारियो निकाल देता है, जिस वजह से अकायासी के पास वैम्पायर पावर आ जाती है। पुल का सारा का सारा पानी भी पूरी तरह से रेड हो जाता है, पर इचिनोसे को अकायासी की कमजोरी के बारे में पता था। इचिनोसे पानी के अंदर जाती है और अकायासी के ऊपर अटैक करती है, लेकिन अकायासी हवा में आ जाती है और इचिनोसे को सिर्फ एक किक मारती है और एक किक के साथ इचिनोसे हार जाती है। अकायासी सीधे सुकुने के पास जाकर उसे एक चांटा मारती है और उसे कहती है तुम अकायासी को बिल्कुल भी समझते नहीं, इसका मतलब गाइस हो सकता है वैम्पायर अकयासी और अकयासी की पर्सनालिटी अलग अलग हो या फिर वो दोनों अलग अलग भी हो सकते हैं। सुकुने को खुद पर काफ़ी ज़्यादा बुरा लगता है कि उसने अकयासी को खतरे में डाल दिया, इसलिए वो कुछ दिन के बाद अकयासी से दिल से माफ़ी मांगता है और वो दोनों ही बातें करने लगते हैं, असल में हम दोनों को कौन सा क्लब ज्वाइन करना चाहिए। और तभी एक लड़की उन्हें एडवाइस देती है और कहती है तुम दोनों न्यूज़पेपर क्लब को ज्वाइन कर सकते हो। युकारी और कुरोमी दौड़ते हुए आते हुए कहते हैं हम भी उसी क्लब को ज्वाइन करेंगे। फिर हम रात का सीन देखते हैं। चेंजिंग रूम में एक मिस्टीरियस बंदा झाँक रहा था। सीन ये से कट होता है। अकयासे सुकुने का ब्लड पी रही थी और तभी वहाँ पर कुरोमी आ जाती है और सुकुने को अपने पास कर लेती है। अकयासी और कुरोमी एक दूसरे को जहरीली नज़रों से देखने लगते हैं, लेकिन दम घुटने की वजह से सुकुने वहीं पर बेहोश हो जाता है। सुकुने की टीम ने न्यूज़पेपर क्लब को ज्वाइन कर लिया था और न्यूज़पेपर क्लब में पांच मेंबर थे और पांचवा मेंबर का नाम गिन था और गिन ही न्यूज़पेपर क्लब का लीडर था। गिन सुकुने की टीम से कहता है क्या तुम लोगों के पास कोई ऐसी न्यूज़ है जिसे हम पेपर में छाप सके? और कुरोमी कहती है हाल ही में खबरें फैल रही है, कोई एक ऐसा बंदा है जो कि चेंजिंग रूम में झांकता है, हम उसके बारे में कुछ लिख सकते हैं। फिर कुरोमी और अकयासी पोस्टर को दीवार के ऊपर चिपकाने लगते हैं और गिन वहीं पर बैठकर देखने लगता है और तभी सुकुने आ जाता है और सुकुने को पता चलता है असल में गिन क्या कर रहा है। पर गिन पूरी तरह से पलट जाता है और कहता है मैं देख रहा था तुम्हारी नज़र कैसी है, असल में तुम ही पैंटीज को देख रहे थे। और जब कुरोमी और अकयासी को पता चलता है वो तो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और सबसे ज़्यादा अकयासी गुस्से में थी। फिर हम अगले सीन में देखते हैं अकयासी का रोजारियो अकयासी से कहता है गिन थोड़ा सा सस्पिशियस है, उसके पास से मुझे अजीब ऑरा फील हुआ है। गिन स्कूल के छत के ऊपर होता है और वो कहता है अकयासी मैं तुम्हें पसंद करता हूँ। अगले दिन सुकुने अकयासी से काफ़ी ज़्यादा माफ़ी मांगता है। स्कूल के चेंज रूम में लड़कियां बातें कर रही थी। अकयासी और सुकुने का बॉन्ड काफ़ी ज़्यादा गहरा है और ये सारी बातें गिन सुन रहा था। गिन मन ही मन सुकुने को गालियाँ देने लगता है। सुकुने चेंज रूम के बाहर से गुजर रहा था लेकिन सुकुने के ऊपर इल्जाम लग जाता है। सुकुने वही अपराधी है जो चेंज रूम के अंदर झांकता है। गिन सुकुने को अपने रास्ते से हटाने के लिए उसका दोस्त होने का नाटक करता है और उसे बेवकूफ़ बनाकर खिड़की से झांकने के लिए कहता है और बेचारा सुकुने बेवकूफ़ बन भी जाता है और एविडेंस के तौर पर गिन फोटोज क्लिक कर लेता है और स्कूल में बात फैल जाती है। सुकुने ही वो अपराधी है जो चेंज रूम में झांकता है और लड़कियां बेचारे सुकुने की काफ़ी बुरी तरह से पिटाई भी कर देती है। पर कुरोमी और युकारी को शक हो रहा था अपराधी कोई और है और सुकुने इतना ज़्यादा आगे नहीं बढ़ सकता। रात को गिन अकयासी को अपने पास करने के लिए उससे अच्छी अच्छी बातें करने लगता है और कहता है तुम्हें एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, सुकुने ही अपराधी है। गिन चीज़ों को काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ाने की ट्राई करता है पर बात नहीं बनती और गिन फोटोज निकाल कर दिखाता है और फोटो को देखने के बाद अकयासी को गिन के ऊपर यकीन होने लगता है। लेकिन तभी वहाँ पर युकारी कुरोमी आते हैं डिटेक्टिव के कपड़े पहनकर और वो गिन से सवाल पूछने लगते हैं जैसे कि तुम वहाँ पर थे, तुमने फोटोज क्यों क्लिक किए, तुम्हें रोकना भी चाहिए था।
इन सारे सवालों से गिन काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज होने लगता है, लेकिन तभी उसकी पॉकेट से कुछ फोटोज गिरती है और वो लड़कियों की फोटो थी और फोटो से साबित हो जाता है गेन ही वो मेन अपराधी है। गेन के पास अब कोई भी रास्ता नहीं बचता, वो अपने मॉन्स्टर फॉर्म में आने लगता है और गेन एक वेयरवुल्फ होता है और वहाँ पर सुकुने भी आ जाता है अकयासी को बचाने के लिए और वो अकयासी का रोजारियो निकाल देता है ताकि अकयासी फाइट कर सके। गेन और अकयासी लगभग सेम लेवल पर थे, लेकिन अकयासी उसका हाथ पकड़ लेता है क्योंकि चांद ठक चुका था और वेयरवुल्फ कमजोर हो चुका था। उसी मौके का फायदा उठाकर अकयासी उसे बिल्डिंग से नीचे फेंक डालती है। फिर स्कूल में सभी को मेन अपराधी के बारे में पता चलता है जो कि गिन था और लड़कियां गिन की अच्छे से पिटाई करती है। लेकिन गिन अभी भी नहीं सुधरा था, वो लगभग पहले की तरह ही था। सिरायकी नाम की स्टूडेंट सुकुने से मिलने के लिए आती है और उसे कहते हैं मैंने जितना ज़्यादा सोचा था तुम उससे ज़्यादा क्यूट हो। उसके बाद स्कूल की क्लासेस लग जाती है और टीचर सभी को पढ़ाने लगती है और सभी से कहते हैं एक सिरायकी नाम की स्टूडेंट है जो स्कूल नहीं आती, लेकिन वो अब से आएगी और सभी स्टूडेंट को सिरायुकी के साथ खुले मिलने के लिए कहती है। और स्कूल की ब्रेक में सिरायुकी सुकुने को छुपकर देखने लगती है और सुकुने को लगता है शायद सिरायुकी उससे बात करना चाहती है, फिर उससे बात करने लगता है और सिरायुकी उससे कहते हैं मैंने तुम्हारा न्यूज़पेपर पढ़ा और साथ ही अपनी लिखी हुई बुक देते है जिसे देखने के बाद सुकुने की हालत ही खराब हो जाती है। सीन क्लास टीचर के ऊपर जाता है, वैसे इसका नाम शिजुका है और शिजुका के पास दूसरा टीचर आता है और उसे कहता है सिरायुकी का मानसिक संतुलन थोड़ा सा खराब है, इसलिए सभी स्टूडेंट से कहना कि वो उससे दूर रहे। सीन चेंज होता है, सिरायुकी और सुकुने रिवर के किनारे होते हैं और सिरायुकी सुकुने के काफ़ी करीब हो रही थी और सुकुने मन ही मन कह रहा था मैं यहाँ पर नहीं रह सकता, मुझे पार्टी में जाना है। असल में सुकुने की टीम ने पार्टी का प्लान बनाया था और दूसरी तरफ अकायासे सुकुने का इंतजार कर रही थी, लेकिन वहाँ पर सिरायुकी आ जाती है और अकायासे का गला पकड़कर मारने लगती है। ये बस सिरायुकी का क्रिस्टल फॉर्म था और दूसरी तरफ असली वाली सिरायुकी सुकुने की पिटाई कर रही थी। सिरायुकी कहते हैं मैं तुम्हें यहाँ पर जमा दूंगी ताकि यहाँ पर आकर मैं हमेशा तुम्हारे साथ खेल सकूँ, लेकिन सही टाइम पर यहाँ पर अकायासी और कुरुमी आ पहुँचती है और सुकुने को बचा लेती है और सिरायुकी कहती है सुकुने बस मेरा है और वहां से निकल लेते हैं और नीचे की बर्फ टूट जाती है और वो तीनों ही पानी के अंदर गिर जाते हैं। स्कूल में वही लाल बालों वाला टीचर सभी स्टूडेंट को सिरायुकी के बारे में बता रहा था और तभी वहां से रोने की आवाज आती है और वो सिरायुकी की थी। लाल बालों वाला टीचर वहां पर जाता है और सीन यहीं से कट होता है। टीचर शिजुका सुकुने की टीम से कहती है सिरायुकी ने एक टीचर के ऊपर अटैक किया और उसे काफ़ी ज़्यादा घायल कर दिया, अब उसे जल्दी अकेडमी से बाहर निकाल दिया जाएगा। सुकुने को सिरायुकी के लिए काफ़ी बुरा लगता है, इसलिए वो कहता है मैं उससे बात करना चाहता हूँ। ये काफ़ी खतरनाक था लेकिन तब भी वो वहाँ से निकल जाता है और तब गिन आता है और कुछ फोटोज दिखाता है। सीन यहीं से कट होता है। सुकुने सिरायुकी के पास पहुंच जाता है और उसे कहता है तुम्हें माफ़ी मांग लेनी चाहिए, तब शायद तुम्हें अकेडमी से नहीं निकाला जाएगा। और सिरायुकी कहते हैं तुम मुझे नहीं समझते, शायद कोई भी मुझे नहीं समझ सकता और पावर को रिलीज करने लगते हैं और बाकी लड़कियां भी वहां पर पहुंच जाती है और सुकुने को फोटो दिखाते हैं जो कि गिन ने खींचे थे और फोटो के अंदर उसे घटिया टीचर ने शिरायुकी के साथ अच्छा बिहेव नहीं किया था। सुकुने सब कुछ समझ जाता है पर अब काफी देर हो चुकी थी, लेकिन शिरायुकी के नीचे की बब टूट जाती है और वो गिरने लगती है, लेकिन सुकुने जाकर उसे पकड़ लेता है और शिरायुकी की क्लोन्स आगे बढ़ रही थी। शिरायुकी कहती है ये सभी क्लोन्स आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी है। अकायासे सुकुने को बचाने के लिए आगे बढ़ते हैं पर इसी दौरान रोजारियो निकलता है और अकायासे एक रियल वैम्पायर बन जाती है और सभी क्लोन को आसानी से तोड़ देती है और साथ ही शिरायुकी को एक लात भी मारती है। शिरायुकी की ठंड की पावर की वजह से सुकुने की पूरी टीम को ठंड लग जाती है। गिन की वजह से ही सारी गलतफहमियां दूर हुई थी, इसलिए सभी उसकी तारीफ करने लगते हैं। लेकिन तभी गिन की पॉकेट से तस्वीरें गिरती है और तस्वीरें गंदी वाली थी। फिर गिन की काफी बुरी तरह से पिटाई होती है। फिर हम अगले दिन का सीन दिखाया जाता है। हम रिको नाम की एक टीचर को देखते हैं जो कि पिछले हफ्ते ही आई थी और रिको मैथ को पढ़ाने वाली है। रिको अपना लेसन देने लगते हैं और सुकुने मैथ में काफी ज्यादा बुरा था। अकायासे सुकुने से कहती है हम लोग साथ में स्टडी कर सकते हैं, मैं तुम्हारी मदद कर दूंगी और साथ ही उसका ब्लड पीने लगती है और तभी वहाँ पर कुरुमी आ जाती है और कहती है मैं भी मैथ में अच्छी हूँ और युकारी भी आकर कहती है मैं भी मदद कर सकती हूँ और पीछे पीछे शिरायुकी भी आ जाती है और वो सभी लोग मिलकर डिसाइड करते हैं ग्रुप स्टडी करने का। कुरुमी ने तो ऐसे ही लंबी लंबी फेंक दी थी और कुरुमी भी मैथ में अच्छी नहीं थी। शाम तक सुकुने की टीम का ग्रुप स्टडी खत्म हो जाता है और तभी वहाँ पर टीचर रिको आते हैं और सुकुने से कहते हैं तुम लोग ग्रुप स्टडी कर रहे थे और अकायासे से सीधे कहते हैं तुम अब सुकुने की मदद नहीं कर सकती, मैं खुद सुकुने को पढ़ाऊंगी ताकि उसका मैथ और भी ज़्यादा अच्छा हो जाए। अगले दिन सुकुने की टीम टीचर के बारे में बातें कर रही थी और कुरुमी कहती उसका सामान बड़ा है इसलिए वो जल्दी स्कूल में पॉपुलर हो रही है और युकारी तुम तो भूल ही जाओ, ये कभी सोचना भी मत कि तुम कभी पॉपुलर हो सकती हो। सुकुने कहता है मैं काफ़ी ज़्यादा मेहनत करूंगा ताकि मुझे समर में एक्स्ट्रा लेसन ना लेना पड़े और फिर समर में मज़े ही मज़े। अगले दिन में सुकुने अपने एक्स्ट्रा लेसन के लिए टीचर के पास जाता है और टीचर ने अजीब से कपड़े पहने हुए थे और फिर टीचर अपना लेसन शुरू कर देती है और सुकुने को पढ़ाने लगती है। फिर हम अगले दिन का सीन दिखाया जाता है। कुरुमी युकारी से पढ़ाई में हेल्प करने के लिए कहती है और मना करने पर उसे बांध कर ले जाती है। सामने उन्हें सुकुने मिलता है जो कि शायद पढ़ाई की वजह से डिप्रेशन में चले गया था। टीचर के मना करने के बावजूद भी अकायासी ने नोट बनाए थे ताकि सुकुने की हेल्प हो जाए और अकायासी नोट को सुकुने को देने के लिए जाती है, लेकिन टीचर रिको उसे देख लेती है और अकायासी के ऊपर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा करती है और उसे बुरा भला कहकर सुकुने को अपने साथ ले जाती है एक्स्ट्रा लेसन के लिए। और सुकुने मैथ में थोड़ा बहुत अच्छा हो चुका था, पर सुकुने को देखकर ऐसा लग रहा था जैसे कि वो हैग्रेंडाइज हुआ पड़ा है और कुछ दिनों तक सुकुने इसी तरह लगातार पढ़ाई करता है। पर असल में रिको ने तो सुकुने को कंट्रोल में कर रखा था, एक दिन वो सुकुने के साथ काफ़ी बुरी हरकत करती है, जिसे कि मैं क्लिप्स में नहीं दिखा सकता, नहीं तो यूट्यूब मेरा वीडियो खा जाएगा। और सुकुने के चिल्लाने की आवाज़ सुनकर जल्दी से वहाँ पर अकायासी पहुँच जाती है। टीचर एक स्नेक मॉन्स्टर थी और अकायासी सुकुने को अपने पास बुलाती है, पर सुकुने टीचर का हाथ चूमते हुए उसे मना कर देता है। लेकिन तभी वहाँ पर शिरायुकी आ जाती है और अटैक कर देती है और टीचर भी कुछ फेंक कर मारती है और अकायासी एक सामान को टीचर के सर के ऊपर मार देती है, जिससे कि टीचर का ईगो हर्ट हो जाता है और वो काफ़ी गुस्सा हो जाती है। अटैक के दौरान अकायासी का नोट फट जाता है, जिसे कि उसने काफ़ी प्यार से लिखा था और नोट्स को देखने के बाद सुकुने नॉर्मल हो जाता है पहले की तरह। फिर अकायासी अपने वैम्पायर फॉर्म में आ जाती है और टीचर को एक लात मारकर हरा देती है। अगले दिन सभी स्टूडेंट का मैथ का टेस्ट होता है और मैथ का रिजल्ट भी आ जाता है और सभी ने अच्छा किया था, बस कुरुमी को छोड़कर। और फाइनली वो दिन आ जाता है जिस दिन का सभी स्टूडेंट को इंतजार था, मतलब स्कूल का समर वेकेशन शुरू हो जाता है और सुकुने की टीम और टीचर शिजुका वो सभी मिलकर प्लान बनाते हैं इंसानों के वर्ल्ड में जाने का। कुरुमी और युकारी वो लोग मिलकर बस में बैठ जाते हैं, बस गिन को छोड़कर, क्योंकि गिन का स्कोर काफी बुरा था। कुछ टाइम के बाद वो सभी लोग इंसानों के वर्ल्ड में पहुंच जाते हैं और एक बीच पर जाते हैं मजे करने के लिए और वहां पर गेम्स खेलने लगते हैं और शिजुका तो अलग अलग मछलियों को देखने लगती है। अकायासी और सुकुने बीच पर काफी ज्यादा खुश थे और बाकी लड़कियां सुकुने को पानी के अंदर बुलाने लगती है। अकायासी एक वैम्पायर थी, इस वजह से वो पानी के अंदर नहीं जा सकती, वो बाहर ही रह जाती है और तभी उनकी नज़र ऊपर जाती है जहाँ पर बहुत सारे सनफ्लावर थे। सुकुने की टीम उस जगह पर पहुंचती है और वहाँ पर एक साइन बोर्ड भी था जिसके ऊपर लिखा था यहाँ पर आना मना है। और एक बंदा सुकुने की टीम को छुप कर देख रहा था और वहाँ पर एक कपल भी होता है और लड़की डरी हुई थी। वो कहते हैं मैंने सुना है यहाँ पर विचेस रहती है, मुझे डर लग रहा है, यहाँ से जल्दी से चलते हैं। और वहाँ पर एक सचमुच विच होती है जिसका नाम रूबी था और रूबी उनके ऊपर नजर रखी हुई थी। फिर शाम हो जाती है, सुकुने की टीम वहाँ पर टेंट वगैरह लगाने लगती है और खाना बनाने लगती है और सीन रूबी की तरफ जाता है। रूबी अपने मास्टर से कहती है यहाँ पर एक छोटी विच है जिसे हम अपने साथ मिला सकते हैं और देखते ही देखते रात हो जाती है। युकारी सुकुने के पास पहुंचते उसकी मदद करने के लिए, पर वो मना कर देता है और फिर अकायसे के पास जाते हैं और फिर शिरायुकी के पास जाते हैं, पर वो सभी मना कर देते हैं क्योंकि युकारी काफ़ी छोटी बच्ची है। युकारी दुखी होकर अकेले में चली जाती है और तभी वहाँ पर रूबी आती है और युकारी को अपना नाम वगैरह बताती है। फिर वो दोनों वहाँ पर बैठकर बातें करने लगते हैं और रूबी युकारी से कहती है तुम्हें हमारे साथ मिल जाना चाहिए, तुम भी विच हो और मैं भी विच हूँ। और वहाँ पर सुकुने युकारी को ढूंढते ढूंढते आ पहुंचता है, लेकिन रूबी सुकुने को देखता ही उसके ऊपर अटैक कर देती है, पर युकारी सुकुने को बचाती है और कहती है ये मेरा दोस्त है। रूबी को इंसानों से नफरत थी, इसलिए वो दोबारा से सुकुने के ऊपर अटैक करके उसे पकड़ लेते हैं और साथ ही युकारी को भी पकड़ लेते हैं। युकारी एक हाई लेवल का मैजिक करती है और खुद को और सुकुने को बचा लेती है। वो दोनों गिर जाते हैं और आवाज़ें सुनकर वहाँ पर बाकी लड़कियाँ भी आ जाती है और युकारी कहती है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और युकारी रूबी से कहती है, मैं तुम्हारे साथ नहीं आ सकती क्योंकि मेरे पास अपने दोस्त थे। अकायासी सुकुने से कहते हैं, क्या तुम ठीक हो? और तभी सुकुने के ऊपर अटैक होता है। अकायासी काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और बिना Rosario निकाले अपने वैम्पायर फॉर्म में आ जाती है। सेरायुकी और कुरोमी भी काफ़ी गुस्सा हो जाती है और एक साथ रूबी के ऊपर अटैक करते हैं। सीन रूबी के पास्ट में जाता है, जहाँ पर रूबी की मास्टर रूबी से कहती है, चिंता मत करना, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगी और यहीं पर रहूंगी। और सीन प्रेजेंट में आता है, रूबी टेंट के अंदर होती है और सुकुने की टीम ने रूबी को कुछ भी नहीं किया होता है। सुकुने रूबी से कहता है, हम तुम्हारी कहानी को सुनना चाहते हैं। और रूबी कहते हैं, कई सालों से इस पहाड़ी पर विचेस रहते हुए आ रही है। ये पहाड़ी विचेस की जगह है, लेकिन यहाँ पर इंसान घुस गए और सब कुछ तबाह करने लगे, इसलिए मैं इंसानों से काफ़ी नफरत करती हूँ और ह्यूमंस को ख़त्म करना चाहती हूँ। और सुकुने की टीम रूबी को समझाने लगती है और कहती है, तुम हमारे साथ अकेडमी आ सकती हो, वहाँ पर तुम अच्छे से रह सकती हो। और रूबी भी इसके बारे में सोचती है, लेकिन वो आधी रात को टेंट से निकल जाती है और कहती है, मैं अपने मास्टर को धोखा नहीं दे सकती। रूबी अपने कासल पहुंचती है और अपने मास्टर से माफ़ी मांगती है, लेकिन जड़े रूबी को पकड़ लेती है। और दूसरी तरफ सुकुने की टीम को भी पता चल जाता है रूबी टेंट से निकल चुकी है और वो लोग ढूंढने लगते हैं। रूबी खुद उनके पास जाती है और बहुत सारे मॉन्स्टर को ले आती है और अटैक करने के लिए कहती है। सुकुने के पास कोई भी पावर नहीं थी, लेकिन बाकी लड़कियां मिलकर सुकुने को बचाती है और अकासिया भी अपने वैम्पायर फॉर्म में नहीं थी। सुकुने अकासिया का Rosario निकाल देता है और अकासिया वैम्पायर फॉर्म में आ जाती है और कुछ ही देर में अकासिया मॉन्स्टर का ढेर लगा देती है और रूबी और अकासिया आपस में फाइट करने लगते हैं। रूबी एक मैजिक करती है जिससे कि मॉन्स्टर रिजनरेट होने लगते हैं और मॉन्स्टर की तादाद काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है और वहाँ पर एकदम घमासान फाइट होने लगती है। सुकुने कहता है, मैं रूबी के मास्टर से बात करूँगा तब जाकर रूबी को रोका जा सकता है, इसलिए मैं कासल की तरफ जा रहा हूँ। और सामने एक बहुत बड़ा मॉन्स्टर आ जाता है, वह सिराकी उस मॉन्स्टर को मार देते हैं। और कुछ टाइम के बाद सुकुने कासल तक पहुंच जाता है और कासल के अंदर एंट्री मारता है और वो कासल काफ़ी ज़्यादा डरावना था। अंदर जाने के बाद सुकुने को एक शॉक करने वाली बात पता चलती है, रूबी का मास्टर काफ़ी समय पहले ही मर चुका था। और दूसरी तरफ लड़के भी फाइट कर करके काफ़ी ज़्यादा थक चुके थे और रूबी ने अकायासी को भी पकड़ लिया था। और तभी वहाँ पर सुकुने आ जाता है जो रूबी से कहता है, तुम्हारा मास्टर तो पहले ही मरा हुआ है। असल में रूबी ये नहीं मानना चाहती थी कि उसकी मास्टर पहले से ही मर चुकी है। रूबी काफ़ी गुस्सा हो जाती है और अपनी पावर को रिलीज करते हुए एक फॉरबिडन मैजिक करती है जिससे कि वो एक मॉन्स्टर में तब्दील हो जाती है। युकारी अपनी मैजिक वॉन्ड को मांगती है जो कि वहां पर पड़ी हुई थी और सुकुने उसकी मैजिक वॉन्ड दे देता है और कुरोमी खुद को छुड़ा लेती है। उसके बाद अकायासी को भी बचा लेती है। एक जड़ अकायासी का खून पी रहा था। युकारी जल्दी से एक मैजिक करते हैं और रूबी को डिस्ट्रैक्ट करते हैं। उसी मौके का फायदा उठाकर अकायासी रूबी के ऊपर अटैक करती है और वहाँ पर बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है। सुकुने की टीम दूर खड़ी हुई थी। सुकुने की टीम को लगने लगता है इस धमाके से रूबी मारी गई होगी और इस बात का उन्हें दुख भी था। कुछ दिनों के बाद सुकुने की टीम अपने एकेडमी जाने के लिए बिल्कुल तैयार होते हैं और बस भी आ जाती है और बस से गिन आता है और गिन के हाथ में रूबी थी और गिन बताता है, ये लड़की मुझे बीच पर मिली थी। रूबी को जिंदा देखकर वो लोग काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं। उसके बाद से ही सभी की स्कूलें शुरू हो जाती है और छुट्टियां खत्म हो जाती है। सुकुने की टीम काफ़ी सारे अलग अलग न्यूज़पेपर छापते हैं ताकि सभी को न्यूज़पेपर पसंद आए। लेकिन कुछ और लोग भी थे जो कि न्यूज़पेपर को बेच रहे थे और न्यूज़पेपर कलरफुल थे और साथ ही बिकनी के साथ लड़कियों की फोटो भी थी। कुरोमी काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और उन लड़कियों के पास जाकर उनके ऊपर चिल्लाने लगते हैं। तभी सुपर न्यूज़पेपर क्लब की प्रेसिडेंट गेतो आती है और उनसे कहती है, हमें आगे से परमिशन मिल चुकी है, हमारा क्लब लीगल है, तुम लोग कुछ भी नहीं कर सकते। अगर तुम्हें गुस्सा आ रहा है तो हम लोग कंपटीशन कर सकते हैं, जिसका न्यूज़पेपर क्लब पॉपुलर होगा वही आगे चलेगा। और सुकुने की टीम जैसे तैसे अपने न्यूज़पेपर्स भेज देते हैं, लेकिन स्टूडेंट उस न्यूज़पेपर पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते। उसके बाद सुकुने की टीम शिज़ुका से बात करती है और शिज़ुका कहती है, मैं भी चौंकी हुई हूँ, मेरे ख्याल से अब जो न्यूज़पेपर क्लब पॉपुलर होगा वही आगे चलेगा, तो हम लोगों को ही कुछ करना पड़ेगा। और सीन चेंज होता है। गिन अपना इंपॉर्टेंट काम कर रहा था, वो था लड़कियों को ताड़ने का। कुरोमी और युकारी गजब के आउटफिट पहनकर न्यूज़पेपर्स बेचने लगते हैं और ये तरीका काम कर जाता है। स्टूडेंट कुरोमी और न्यूज़पेपर दोनों को ही पसंद करने लगते हैं। लेकिन दूसरा क्लब तो बिकनी के साथ ही न्यूज़पेपर को बेचने लगते हैं और कुरोमी का प्लान चौपट हो जाता है और गिन आकर सभी को बताने लगता है, वो क्लब पब्लिक सेफ्टी कमीशन के सपोर्ट से है और हम उनका कुछ भी बिगाड़ नहीं सकते। मेरी जानकारी के मुताबिक पब्लिक सेफ्टी कमीशन एक तरह का गैंग है जो कि बच्चों को परेशान करता है, उनसे पैसे लूटता है, उनसे पैसे लूटता है, पर हम लोग उनका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। न्यूज़पेपर क्लब का प्रेसिडेंट गिन था, इसलिए गिन कहता है, मेरा ऑर्डर है, हम सभी न्यूज़पेपर्स को जला देंगे। लेकिन कुरोमी ये बिल्कुल भी नहीं चाहती थी और तभी वहाँ पर गेतो आ जाती है और न्यूज़पेपर्स को ले लेती है और कहती है, ये रद्दी न्यूज़पेपर, और साथ ही आग की भट्टी के अंदर डाल देते हैं। कुरोमी गुस्सा हो जाती है, लेकिन गेतो के साथ यहाँ कुरोमी को पकड़ लेती है। गेतो एक मॉन्स्टर मकड़ी थी, वो अपनी पावर से कुरोमी को जालों में बंद कर देती है। गेतो सुकुना को भी पकड़ लेती है, लेकिन सही टाइम पर अकायासी और युकारी आ पहुंचते हैं और अकायासी सुकुना को बचाने के लिए आगे बढ़ते हैं पर हाथ को नहीं पकड़ पाती और सुकुने उसका Rosario निकाल देता है। अकायासी वैम्पायर बन जाती है और सुकुने को बचा लेते हैं। गेतो अकायासी के ऊपर अटैक करते हैं, लेकिन अकायासी उसका जाल पकड़ लेते हैं और उसके साथ उसके साथियों को बांध डालती है। न्यूज़पेपर्स जल चुके थे, इसलिए कुरोमी काफ़ी ज़्यादा दुखी हो जाती है। फिर सीन चेंज होता है, हमें पब्लिक सेफ्टी कमीशन का सीन दिखाया जाता है। कमीशन का लीडर सुकुने की टीम की जानकारियाँ देख रहा था और उन पेपर्स को जला देता है। सुकुने की टीम पब्लिक सेफ्टी कमीशन के खिलाफ काफ़ी सारे सबूतों को इकट्ठा करने लगती है, जिसमें कि पब्लिक सेफ्टी बुरे काम कर रही थी और बहुत सारे सबूतों को इकट्ठा कर लेते हैं। शिरायुकी उन्हें बताते हैं, मैं कुछ लोगों को जानती हूँ जो कि पब्लिक सेफ्टी के बारे में जानकारी रखते हैं और शिरायुकी उन्हीं तीनों बंदे के बारे में बात कर रही है। सुकुने की टीम उन तीनों बंदों के कमरे में पहुंचते हैं और वहां पर अकायासी, कुरोमी और युकारी के काफ़ी सारे फोटोज और तस्वीरें लगी हुई थी।
लेकिन वो लोग पब्लिक सेफ्टी कमीशन से काफ़ी ज़्यादा डरे हुए थे, इसीलिए वो लोग सुकुने की टीम को पब्लिक सेफ्टी कमीशन के बारे में कुछ भी नहीं बताते। फिर हम अगले दिन का सीन दिखाया जाता है। अकायासी और सुकुने स्कूल की तरफ आ रहे थे और अकायासी सुकुने का ब्लड पीने ही वाले थे, लेकिन तभी वहाँ पर कुरुमी आ जाती है और अकायासी को रोक देती है। अगले सीन में शिज़ुका अपना लेसन देने लगती है, लेकिन तभी क्लास में पब्लिक सेफ्टी कमीशन आ पहुंचती है। कमीशन का लीडर सीधे सुकुने के पास जाता है और उसे कहता है, हमें शक है कि तुम एक इंसान हो, इसीलिए इन्वेस्टिगेशन के लिए तुम्हें यहाँ से ले जाया जाएगा। अकायासी कुरोमी और शिरायुकी को भी पकड़ लिया जाता है पूछताछ के लिए। बस युकारी और गिन बचे हुए थे और गिन कहता है, तुम्हें चिंता करने की जरूरत नहीं, हमें बस शांत रहना है। फिर हम अगले सीन में देखते हैं पब्लिक सेफ्टी कमीशन का लीडर जिसका नाम क्यू है, वो सुकुने से पूछताछ कर रहा था। क्यू सुकुने से कहता है, जिस भी स्टूडेंट के साथ तुम्हारी फाइट हुई थी उन स्टूडेंट से हमने पूछताछ की है और पूछा है क्या तुम्हें मॉन्स्टर फॉर्म में देखा गया था या फिर नहीं, और उन सभी का जवाब ना था। और हमने तुम्हारे दोस्तों से भी पूछा है और उनका जवाब भी ना था। इसका साफ मतलब है कि तुम एक मॉन्स्टर नहीं, एक इंसान हो। सुकुने के मुंह से उगलवाने के लिए अकायासी को टॉर्चर किया जाता है और उसकी चिल्लाने की आवाज़ सुनकर सुकुने फाइनली एक्सेप्ट कर लेता है, मैं एक इंसान हूँ। और अकायासी उसे कहते है, आखिर तुमने क्यों बताया? कुरुमी तो सीधे उसे चाटा मारती है और कहते है, तुम्हें पहले से ही सब कुछ पता था। क्यों सुकुने से कहता है, अब तुम्हें सभी के सामने ले जाकर मार दिया जाएगा। और सीन कुरुमी की तरफ जाता है। कुरुमी जाकर युकारी और गिन को सब कुछ बता देती है और कुरुमी काफी गुस्से में थी। अकायासी को सब कुछ पता था लेकिन अकायासी ने छुपा कर रखा। दूसरी तरफ क्यों सुकुने को बांधकर सभी स्टूडेंट के सामने ले जाता है और स्टूडेंट को जब पता चलता है सुकुने एक इंसान है तो वो सभी स्टूडेंट काफी ज्यादा गुस्सा हो जाते हैं और नारे लगाने लगते हैं, उसे जल्दी से मार दो। टीचर शिजुका सुकुने के लिए काफी ज्यादा परेशान थी और टीचर रिको शिजुका से कहती है, अब कुछ भी नहीं किया जा सकता, सुकुने एक इंसान है, उसे मारना पड़ेगा। टीचर शिजुका स्कूल के डायरेक्टर से मिलते हैं और उससे बात करते हैं, गाइस इस बंदे को आप लोग पहचानते ही होंगे, ये वीडियो की शुरुआत में देखा था। लेकिन डायरेक्टर भी कह देता है अब कुछ भी नहीं किया जा सकता कि वो सभी के सामने सुकुने को मारने वाला था, लेकिन उसे मारने से पहले कहता है तुम्हें मारने के बाद मैं तुम्हारे साथियों को भी खत्म कर दूंगा। और ये बात सुनने के बाद सुकुने काफी ज्यादा गुस्सा हो जाता है, लेकिन सुकुना बंधा हुआ था, वो कर भी कह सकता है। और शिरायुकी उस जगह पर थी जहाँ पर सुकुने ने उसे बचाया था और वहाँ पर एक कौवा आ जाता है और ये कौवा रूबी है और सीन कुरुमी और युकारी की तरफ जाता है। युकारी कुरुमी से कहती है हमें सुकुने को बचाना चाहिए और सीन चेंज होता है। अकायासी जेल के अंदर बंद थी। अकायासी का Rosario कहता है तुम अकेली नहीं हो और तभी वहाँ पर रूबी आती है और रूबी जेल को तोड़ देती है और अकायासी को आज़ाद कर देती है। और वहाँ पर कुरुमी, शिरायुकी और युकारी भी आ पहुँचते हैं। कुरुमी तो सीधे अकायासी को चाटा मारते हैं। फिर वो लोग फैसला करते हैं हम सुकुनो को बचाएंगे। और दूसरी तरफ क्यों सुकुनो को सभी के सामने जलाने वाला था, लेकिन वहाँ पर शिरायुकी बर्फ बना देती है। क्यों अपने साथियों को इन सभी को पीटने के लिए कहता है और मौका देखकर रूबी और कुरुमी सुकुनो को बचाकर सेफ जगह पर ले जाते हैं और वहाँ पर अकायासी भी आ जाती है। लेकिन तभी सुकुने के ऊपर अटैक होता है और अटैक करने वाला क्यों था। सुकुने की बॉडी जल जाती है और वो काफी ज्यादा घायल हो जाता है, लेकिन वो अकायासी का Rosario निकाल देता है ताकि अकायासी फाइट कर सके और अकायासी एक वैम्पायर में बदल जाती है और क्यू को एक जोरदार किक मारती है और सुकुने के पास आकर कहती है, इसे बचाने का सिर्फ एक रास्ता है, मैं इसके अंदर अपना ब्लड ट्रांसफर करूंगी। लेकिन वहां पर क्यू आ जाता है जो कि अपने मॉन्स्टर फॉर्म में होता है और क्यू असल में एक डीमन फॉक्स था। क्यू उन सभी के ऊपर एक अटैक आता है जो कि काफी स्ट्रॉन्ग था, लेकिन सामने गिन आकर उस अटैक को ब्लॉक करता है पर वो खुद घायल हो जाता है और सामने युकारी, रूबी, शिरायुकी और कुरुमी आ जाते हैं थोड़ा बहुत टाइम निकालने के लिए ताकि अकायासी सुकुने को बचा ले। अकायासी ब्लड को ट्रांसफर करने लगते हैं। रूबी और युकारी मिलकर एक मैजिक करते हैं और एक बहुत बड़े क्रो को अटैक करने के लिए भेजते हैं और वो क्रो क्योंकि एक आंख फोड़ देता है और क्यू गुस्से में अपने फाइनल फॉर्म में आ जाता है जिसमें कि वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग था। लेकिन तब तक अकायासी ब्लड को ट्रांसफर कर देती है और वो मैदान में उतर आते हैं फाइट करने के लिए। अकायासी क्यू के ऊपर कॉम्बैट अटैक करने लगती है, लेकिन क्यू काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था और उसकी स्पीड भी काफ़ी ज़्यादा थी। क्यू को अकायासी के अटैक से कुछ भी नहीं होता और वो अकायासी के ऊपर सिर्फ एक अटैक करता है और उसे दूर फेंक डालता है। लेकिन तब तक सुकुने होश में आ चुका था और वो उठकर अकायासी को उठा लेता है। सुकुने को जिंदा देखकर क्यू काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। क्यू अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है पर पीछे से गिन उसे पकड़ लेता है और कहता है मेरी स्पीड काफ़ी ज़्यादा है। उसी का मौका देखकर अकायासी एक पावरफुल किक उसे जड़ देते हैं। वहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट इकट्ठा हो जाते हैं और सभी को लगने लगता है शायद सुकुने कोई इंसान नहीं असल में मॉन्स्टर होगा, इसी वजह से उसने क्यू को हरा दिया। फाइट की वजह से अकायासी काफ़ी ज़्यादा घायल हो गई थी, लेकिन कुछ दिनों के बाद वो थोड़ी बहुत ठीक हो जाती है और सुकुने उसके लिए फूल लेकर आता है और वो दोनों काफ़ी ज़्यादा करीब होने लगते हैं। लेकिन तभी वहाँ पर बाकी लड़कियाँ भी आ जाती है। तो इसी के साथ गाइस ये वाला वीडियो खत्म होता है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।